हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत करते हैं Stock Market Tak चैनल पे। तो दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ December से एक और IPO आ रही है। इस IPO के रिलेटेड हम लोग company details, business model, financial parameters, साथ ही यहाँ पे फ्यूचर में इस कंपनी के रिलेटेड आपको कैसे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं और रिटेलर्स के लिए इस IPO में किस तरीके की खुशखबरी है, सो इन सारे पॉइंट्स के बारे में एक एक करके इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए लास्ट तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिस ना हो पाए। आज ही के डेट में आप सभी दोस्तों के लिए इस चैनल पर इससे पहले तीन और इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किए। फर्स्ट यहाँ पे कल Listing होने जा रही है जो IPO, उसके रिलेटेड बात की गई है। सेकंड आप लोगों को Data Patterns IPO के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, और थर्ड में इन सभी IPO का और अलॉटमेंट स्टेटस से रिलेटेड इसमें क्वेरी को सभी को जवाब दिया गया है। तो इन तीनों वीडियो का लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे और एंड स्क्रीन पे लास्ट में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप लोग इन तीनों वीडियो को वॉच कर सकते हैं स्टडी के लिए। इसी तरीके के IPO और स्टॉक मार्केट से रिलेटेड अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को ऑल वाले सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो अपलोड करूँ आपसे नोटिफिकेशन मिस ना हो पाए। आने वाले अच्छे IPO में आप अपने अलॉटमेंट चांस को बढ़ाने के लिए प्रत्येक फैमिली मेंबर्स के DEMAT ACCOUNT से एक एक लॉट अप्लाई करके आप अपने अलॉटमेंट चांस को बढ़ा सकते हैं, then Listing एंड का फायदा उठा सकते हैं। सो बात करें यहाँ पे जिस कंपनी के रिलेटेड हम लोग बात करने जा रहे हैं उस कंपनी के रिलेटेड बात की जाए तो यह कंपनी आपको cms info system limited यह कंपनी है जो कि यहाँ पे लार्जेस्ट आपको यह कंपनी है जो कि ऑपरेट करती हुई देखने को मिलती है। Cash management company in terms of ATM points और रिटेल पिक पॉइंट्स के अनुसार से यहाँ पे 31 मार्च 2021 के अकॉर्डिंग बात की गई है। साथ ही इस कंपनी के द्वारा बात की गई है कि यह कंपनी इंगेज किस किस सेगमेंट में है, तो यहाँ पे कंपनी इंगेज है, इंस्टॉलिंग करती है, साथ ही मेंटेनिंग करती है एटीएम को, साथ ही मैनेज एसेट और टेक्नोलॉजी जो सोल्यूशन होता है वो इन टू इन यहाँ पे आउटसोर्स करके बेसिक ऑफ बैंक के द्वारा और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशनल और ऑर्गेनाइजेशन रिटेल्स की बात की जाए, ई कॉमर्स कंपनीज की बात की जाए तो यहाँ पे इन सभी को इस कंपनी के द्वारा सर्विस प्रोवाइड कराते हुए देखने को मिलती है। तो कंपनी का बिजनेस मॉडल की बात करें तो कंपनी का बिजनेस मॉडल अच्छे देखने को मिल रहा है। साथ ही इस कंपनी के रिलेटेड बात की जाए तो यहाँ पे आगे पैराग्राफ में आपको दिया गया हुआ है कि यह कंपनी तीन सेगमेंट में काम करती हुई देखने को मिलती है। फर्स्ट सेगमेंट की बात की जाए तो यहाँ पे कैश मैनेजमेंट सर्विस आप लोगों को, सेकंड की बात की जाए तो मैनेज जो कि सर्विस प्रोवाइड करती है बैंकिंग ऑटोमेशन प्रोडक्ट्स जो सेल्स करती है कंपनी, साथ ही कॉमन कंट्रोल सिस्टम और सॉफ्टवेयर, यहाँ पे सॉफ्टवेयर जो सोल्यूशन होता है वो भी बैंकिंग सेगमेंट में यह प्रोवाइड करते हुए देखने को मिलती है। साथ ही यहाँ अदर थ्री थर्ड सेगमेंट की बात की जाए तो यहाँ फाइनेंशियल कार्ड यहाँ पे इशूज़ और जैसे कि आप लोगों को बैंक कार्ड हो गया और कार्ड पर्सनलाइज सर्विस इस कंपनी के द्वारा प्रोवाइड करी जाती है। मार्च सॉरी अगस्त यहाँ पर थर्टी फर्स्ट है थर्टी फर्स्ट अगस्त 2021 के अकॉर्डिंग बात की गई। साथ ही इस कंपनी के नेटवर्क की बात की जाए तो यहाँ पे three thousand nine hundred sixty five cash vans यहाँ पे देखने को मिलती है। वहीं पे 238 ब्रांच है जो कि ऑफिस कवर करती है ऑल ओवर द इंडिया. यानी कि आप लोगों को बात की जाए तो इंडिया स्टेट पूरा हो गया और वहीं पे आपको यूनियन टेरिटरी जो सभी है वो भी कवर इस कंपनी के द्वारा की जाती है। तो काफ़ी अच्छे खासे पैन इंडिया इस कंपनी का प्रेजेंस देखने को मिलता है। बिजनेस मॉडल भी काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रही है। साथ ही इस कंपनी के रिलेटिव स्ट्रेंथ यानी कि पॉजिटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो फर्स्ट पॉजिटिव पॉइंट्स में आपको यह बताई गई है कि यहाँ पे कंपनी आपको लीडिंग मार्केट प्लेयर है जो कि विथ स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल के साथ यह काम करते हुए देखने को मिलती है। साथ ही सेकंड पॉजिटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो पैन इंडिया इस कंपनी का नेटवर्क देखने को मिलता है जो कि यहाँ पे three thousand nine hundred sixty five cash van है जो कि 238 आप लोगों को ब्रांचेज और ऑफिसेस इस कंपनी का देखने को मिलता है। साथ ही नेक्स्ट पॉजिटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो लॉजिस्टिक कस्टमर की बात की जाए तो रिलेशन आप लोगों को इंक्रीज करती है और बिजनेस जो अपॉर्चुनिटी है वो यहाँ पे कंपनी ग्रैब करते हुए देखने को मिलती है। तो काफ़ी अच्छे खासे रिलेशन भी इस कंपनी के द्वारा मैनेज की जाती है। साथ ही यहाँ पे इंटीग्रेटेड बिजनेस प्लेटफॉर्म ऑफर करती है, रेंज जो कि प्रोडक्ट्स और सर्विस यहाँ पे दोनों प्रोवाइड कराते हुए देखने को मिलती है कंपनी। साथ ही एक्सपीरियंस की बात की जाए तो यहाँ पे एक्सपीरियंस और हाईली क्वालिफाइड मैनेजमेंट टीम इस कंपनी के पास देखने को मिलती है। तो यहाँ पे बिजनेस मॉडल और यहाँ पे देखा जाए कंपिटिटिव स्ट्रेंथ यानी पॉजिटिव पॉइंट्स कंपनी के रिलेटेड तो अच्छे देखने को मिल रही है। कंपनी के प्रमोटर्स की बात की जाए तो सियोन इन्वेस्टमेंट होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड इस कंपनी के आप लोगों को प्रमोटर्स के रूप में देखने को मिले। फाइनेंशियल पैरामीटर्स की बात, कंपनी के फाइनेंशियल पैरामीटर्स की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को कंपनी का financial parameters year on year basis पर दिया गया और यहाँ पे आपको फाइव मंथ यहाँ पे फाइव मंथ का डाटा दिया गया हुआ है। तो यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी का एसेट आप लोगों को कंटिन्यूसली बेसिस से पहले दस हज़ार मिल एलेवन ग्यारह हज़ार मिलियन था, वो आप लोगों को बढ़कर तेरह हज़ार मिलियन हुआ। राउंड फिगर की बात की जाए तो यहाँ पे सोलह हज़ार मिलियन कंपनी का एसेट दो हज़ार इक्कीस के फाइनेंशियल में देखने को मिला। थोड़ा सा आपको एसेट 2021 के आप लोगों को फाइव मंथ में थोड़ा सा गिरावट देखने को मिल रही है। लेकिन बात की जाए इस कंपनी के रिलेटेड रेवेन्यू की तो रेवेन्यू कंसिस्टेंट वे में यहाँ पे बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है। सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल ईयर 21 में कंपनी का रेवेन्यू में गिरावट देखने को मिला है, क्योंकि यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू में गिरावट इस वजह से आई है क्योंकि पेंडेमिक के कारण से ऑपरेट करने में और यहाँ पे ऑपरेशन ज़्यादा नहीं होने की वजह से इस कंपनी के जो रेवेन्यू है उसमें गिरावट देखने को मिला है। फिर से यहाँ पे रेवेन्यू रिकैप करते हुए देखने को मिले और अच्छा खासा रेवेन्यू 6,297 मिलियन का कंपनी ने रेवेन्यू जनरेट किया है। साथ ही यहाँ पे प्रॉफिट की बात की जाए तो प्रॉफिटेबल कंपनी है। दो हज़ार उन्नीस फाइनेंशियल में 961 मिलियन का प्रॉफिट देन यहाँ पे थर्टीन हंड्रेड का प्रॉफिट आप लोगों को जनरेट करते हुए देखने को मिला। फिर सोलह सौ का कंपनी ने सोलह सौ मिलियन का कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है। और यहाँ पे देखा जाए सिर्फ और सिर्फ फाइव मंथ में कंपनी ने 844 मिलियन का प्रॉफिट रिपोर्ट किया है। तो बैलेंस शीट यहाँ पे बात की जाए तो फाइनेंशियल पैरामीटर्स कंपनी के रिलेटेड और कंपनी के फेवर में देखने को मिला, पॉजिटिव पॉइंट्स हो जाता है इस कंपनी के कंपनी के रिलेटेड निगेटिव पॉइंट्स की बात की जाए तो यहाँ पे कंपनी का ऑब्जेक्टिव जो IPO लाने का है वो निगेटिव पॉइंट्स हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे टोटल ऑफर फॉर सेल के माध्यम से यहाँ पे ग्यारह हज़ार जो मिलियन है शेयर आपको ग्यारह हज़ार जो बात की जाए ग्यारह हज़ार मिलियन रुपीज़ का आपको एग्रीगेट प्रमोटर्स अपने स्टेक को सेल करने जा रही है और अचीव करना चाहती है बेनिफिट Listing इक्विटी शेयर को स्टॉक एक्सचेंज पर करवा के। तो यहाँ पे थोड़ा सा जो ऑब्जेक्टिव है IPO लाने का वो थोड़ा सा निगेटिव है, नहीं तो कंपनी के related financial parameters, business model काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल रहा है। साथ ही IPO के डिटेल्स की बात, ग्रे मार्केट प्रीमियम से पहले हम लोग बेसिक डिटेल्स के देखते हैं। तो यहाँ पे इसके basic details twenty first of December से IPO ओपन हुआ, ट्वेंटी थर्ड ऑफ दिसंबर इसका क्लोजिंग डेट रखा गया। बुक बिल्ड इशू IPO होने वाली है, ten rupees per equity share face value इस IPO का रखा गया है। दो सौ पाँच से लेकर दो सौ सोलह रुपये आप लोगों को प्राइस बैंड रखा गया है, जो कि आपको यहाँ पे दो सौ सोलह प्राइस पे अप्लाई करना है, कट प्राइस पे ही। साथ ही यहाँ पे देखा जाए market lot sixty nine equity of share आपको सेलेक्ट करना होगा। B S N S C दोनों जगह पर एक कंपनी लिस्ट होने जा रही है। और इशू साइज की बात की जाए तो ग्यारह सौ करोड़ का टोटल इशू साइज होने वाला है और टोटल ये issue size offer for sale होने वाला है, यानी कि प्रमोटर्स और एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स अपने स्टेक को डाइल्यूट करते हुए देखने को मिल रहा है। और क्यू आई बी के लिए फिफ्टी परसेंट रिजर्व रखा गया हुआ है इशू साइज का, और थर्टी फाइव परसेंट रिटेलर्स के लिए, यानी कि थर्टी फाइव परसेंट पोर्शन पर रिटेलर्स अप्लाई करेंगे और अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिलेगा। और एच एन आई कैटेगरी की बात की जाए तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन परसेंट यहाँ पे रिजर्व रखा गया हुआ है। आगे आने वाले समय में जो इंपॉर्टेंट डेट होने वाली है, क्लोजिंग डेट के बाद इस IPO का ट्वेंटी एट्थ ऑफ दिसंबर आपको अलॉटमेंट डेट रखा गया हुआ है। ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर पैसा रिफंड करने का डेट रखा गया हुआ है। थर्टीन ऑफ दिसंबर को आपके DEMAT ACCOUNT में शेयर क्रेडिट कर दिए जाएंगे। थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर को B S E N S E दोनों जगह पर कंपनी लिस्ट होते हुए देखने को मिले। इस IPO की बात की जाए तो एक लॉट आप एक DEMAT ACCOUNT से अप्लाई कर सकते हो। सिक्सटी नाइन इक्विटी ऑफ शेयर आपको सेलेक्ट करके और चौदह हज़ार नौ सौ चार रुपया चाहिए एक लॉट अप्लाई करने के लिए। साथ ही इस कंपनी के रिलेटेड बात की जाए तो प्रमोटर्स की होल्डिंग पहले हंड्रेड परसेंट था, वो आप लोगों को IPO आने के बाद यहाँ पे sixty five point five nine percent रह जाएगी, जो कि प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी भी आपको स्ट्रॉन्ग हैंड में ज़्यादा होल्डिंग देखने को मिला है, जो कि कंपनी के रिलेटेड और इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से पॉजिटिव पॉइंट्स हो जाता है। साथ ही इस कंपनी के रिलेटेड बात की जाए ग्रे मार्केट प्रीमियम की, तो यहाँ पे cms info systems के grey market premium sixteen of December के बात की जाए तो यहाँ पे बारह बज के तीस मिनट पर जो ग्रे मार्केट प्रीमियम अपडेट किया गया उसके अनुसार से कोई भी इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम अभी तक स्टार्ट होते हुए नहीं देखने को मिला है। जब कभी भी इसके रिलेटेड अपडेट आती है तो वीडियो के माध्यम से और या डेली वाले जो ग्रे मार्केट प्रीमियम से रिलेटेड अपडेट मॉर्निंग में जो आती है उसमें आपको अपडेट मिल जाएंगे, तो जरूरी है ताकि आप लोगों को अपडेट मिल पाए। सो आई होप आप लोगों के लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। कोई फर्दर डाउट करिए कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। So keep investing, keep growing. Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।